युग बदल गया, लोग बदल गये, नए जमाने में नई नई तकनिकों से लोग रूबरू होते रहे, मगर नहीं बदलातु कटिहार के हसन गंज के सोसागाउं असी सालों से करीब तीन सो पड़िवार आज भी जद्धो जहद के तहट जीने को मजबूर है गाउं से बिमार को अस्पताल तक पहुँचाने के लिए आज भी एक एम्बूलेंस मैसर नहीं होता क्योंकि गाउं तक पहुँचने के लिए एक सरक नहीं है और गाउं आज भी लोग खटिया का ही सहारा लेकर बुरहे भुजुर को अस्पताल तक पहुँचाने को मजबूर हैं बिहार के कटिहार के हसन गंज के सोसागाउं की ये तस्वीर है जो खुद में अपनी दास्ता को बया करने के लिए काफी है लोग आज भी इलाज के लिए खटिया के सहारे ही अस्पताल जाने को मजबूर हैं क्योंकि बारिश के दौरान पानी से गाउं के पगडंडी भर जाती है जिससे ग्रामीन गाउं से बाहर जाने के लिए पानी को तैरते हैं आजादी के 73 साल बीच जाने के बाद भी इस गाउं में सरक नहीं है नलजल योजना का पानी नहीं पहुँच पाया है स्कूल तो है गाउं में लेकिन यहां टीचर नहीं आते हैं इस समस्या तो यह सरक का है सरक कुछ है नहीं हम लोब भूत दिक्कल से आते जाते हैं और बिमार होने पर हम लोग खटिया से कुसी तरह मरेच को यह एक डेड़ किलो में लेके जाते हैं तब हम लोग को सरक मिलता है कर दो करते हैं कितना लोग मंत्री विठाइक बस गय है नहीं है कभी घ्र बार जाव चुके हैं क्या वोलता है कि बीमार परने पर ऐसे ही ले जाना पर रहा है। हम बात कर रहे हैं कटिहार के आधिवासी बहुल हसन गंज प्रखंड के सोसा गाउं की यहां बरसों से यही हल है इस गाउं में लोग बिमार पर जाएं तो शहर के अस्पताल जाते जाते बिमार की स्थिती देनी हो जाती है टापू नुमा इस गाउं में लगवग तीन सो लोगों की अवादी है और इस गाउं में अब तक सरक के नाम पर कुछ नहीं है इसलिए खास कर बारह और बरसात के मौसम में लोगों को अपने गाउं से बाहर जाने के लिए लगबग एक से देर किलो मीटर खेत के पगडंडी में चलने के साथ साथ नदी तैर कर पार होना होता है सबसे खराब हालत गाउं में किसी के बिमार परने पर होती है जहां लोगों को खटिया पर लाद कर नदी पार करवाना पड़ता है मगर विधान शभाथ खेत्र के विकास के बयार के दावे के बीच आदवासी बहुल हसन गंज प्रकंड के सुसागाउं का जमेनी हकिकत ये बताने के लिए काफी है कि आज भी देश के मूल निवासियों के सुभधा को लेकर सरकार अप्रशासन कितना जागरूख है या प्रतिनीदी से भी हमने संपर किया है कि ये एरिया बंचित क्यों है तो इसमें कुछ तकनिकी समस्या भी है जैसे लोग बता रहे हैं कि कुछ और प्रखान का एरिया पड़ता है फिर भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं उसको जाज परताल करके उसका रास्ता हम लोग निक बिकास के दावों के बीच अब तक इस गाउं को सरक से नहीं जोड़ा गया यह अपने आप में सरकार के निकम में पन को उजागर करता है खुलासा के लिए कटिहार से निरंजन सिंग की रिपोर्ट झालसा के बीच में अबर के लिए करता है